नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Stocks Education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको छोटी से छोटी वीडियो प्रोवाइड करूं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्टेड करके दे सकूं, जिससे आपका भी टाइम बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का हमारा कौन सा स्टॉक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं zeal aqua। अगर इस कंपनी की बात करें तो कंपनी काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी के साथ ग्रो हुआ था, लेकिन उसके बाद उसी तेज़ी के साथ इस कंपनी में आपको गिरावट भी देखने को मिला है। आप देखेंगे कंपनी बहुत बड़ी नहीं है, 99.7 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। लेकिन कंपनी की अगर ग्रोथ की बात करें तो आप इसके 52 वीक लो को आप देखेंगे तो बावन रुपये साठ पैसे का हुआ करता था। इसने अपना हाई बनाया एक सौ पैंसठ रुपये का और उसके बाद से इस कंपनी में लगातार आपको गिरावट देखने को मिला है। अगर प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रमोटर्स होल्डिंग देखने को मिलेगा, यानी कि प्रमोटर्स भी अपना माल नहीं निकाल रहे हैं। इसका मतलब ये है कि प्रमोटर्स को उम्मीद है कि फ्यूचर में इनका कंपनी फिर से बाउंस बैक करेगा और फिर से ग्रो करेगा, इसीलिए वो अभी तक अपना माल बचा कर रखे हुए हैं। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के ऊपर डेप्ट की बात करें तो 112 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेप्ट है, जबकि ये कंपनी का मार्केट कैप है सिर्फ 99 करोड़ का। अगर कंपनी के पास बात करते हैं कैश की तो 6 करोड़ का कंपनी के पास कैश पड़ा हुआ है। तो देख लेते हैं इस कंपनी का और डिटेल। दोस्तों, अगर इस कंपनी के लॉन्ग टर्म के चार्ट की बात करें तो आप देखेंगे 2020 में इस कंपनी ने अपना लो बनाया था तिरपन रुपए का और वहां से यह कंपनी काफी ऊपर तक गया, लेकिन काफी नीचे तक फिर से अगेन आ चुका है। देखेंगे अब यह कंपनी अपना एक सपोर्ट लेवल पकड़कर उसी रेंज में चलने की कोशिश कर रहा है, जो कि काफी अच्छी भी बात है इस कंपनी के लिए, क्योंकि अगर यह कंपनी एक सपोर्ट लेवल पकड़ लेता है तो उसके बाद इस कंपनी को एक सहारा मिल जाएगा, फिर कंपनी वहां से बाउंस बैक करके अगेन ऊपर तक जा सकता है। दे-, देखते हैं इस कंपनी का शॉर्ट टर्म का चार्ट क्या कहता है। उससे पहले कुछ और इंपॉर्टेंट डिटेल देख लेते हैं। दोस्तों, अगर इस कंपनी के एक महीने के रिटर्न की बात करें तो, तो यह कंपनी 34% तक करेक्ट हो चुका है, जबकि एक साल के रिटर्न की बात करें तो 21% का आपको रिटर्न देखने को मिलेगा। अगर कंपनी के पीई की बात करें तो आप देखेंगे 23.45 का चल रहा है, जबकि sector पीई की बात करते हैं तो 50.27 का चल रहा है, यानी कि यह कंपनी अपने sector पीई के आधे प्राइस से भी कम चल रहा है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के बात करें Latest news की तो आप देखेंगे इसमें स्टॉक स्प्लिट का भी न्यूज आ चुका है, जो कि वन इस टू टेन का आपको देखने को मिलेगा, जिसका एक्स डेट है अक्टूबर 14 2021। तो देखते हैं इस कंपनी का शॉर्ट टर्म का चार्ट क्या कहता है। दोस्तों, अगर शॉर्ट टर्म के चार्ट को आप देखेंगे तो यह कंपनी अपना एक सपोर्ट लेवल ऑलरेडी बनाकर उसी रेंज में चलने की कोशिश कर रहा है, यानी कि ऐसे में अगर यह कंपनी 75 रुपीज़ के नीचे जाता है तो फिर काफ़ी मुश्किल हो जाएगा इस कंपनी को अगेन बाउंस बैक करना, क्योंकि ऐसे में अगर यह कंपनी एक सपोर्ट लेवल बनाकर अगेन बाउंस बैक करने की कोशिश करेगा तब इस कंपनी में ग्रो होते हुए चांसेस दिख जाएंगे और कंपनी अच्छे नए डील्स भी कर रही है तो यह कंपनी को उसका भी सहारा आपको देखने को मिल जाएगा।
अब देखेंगे इसका आर एस I twenty four के पास पहुंच चुका है। तो जाहिर सी बात है जो बड़े लोग होंगे, यानी कि जो बड़े इन्वेस्टर होंगे या फिर बड़े ऑपरेटर्स होंगे, उनको यह शेयर काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस पे दिख रहा होगा। तो जाहिर सी बात है वो इस कंपनी को बाई करने की कोशिश करेंगे और जैसे ही कोई बड़ा ऑपरेटर आता है इस कंपनी को लेने के लिए तो फिर इस कंपनी में अगेन आपको बाउंस बैक देखने को मिलेगा, क्योंकि यह कंपनी ऊपर से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट भी हो चुका है। अगर इस कंपनी का फ्यूचर ब्राइट होगा तो तभी कोई इन्वेस्टर आएगा, इस बात का भी जरूर ध्यान रखें। तो अगर आपको लगता है कि यह कंपनी अगेन बाउंस बैक कर सकती है तो आप बाई करके चल सकते हैं अगर आप फ्रेश एंट्री की सोच रहे हैं। अगर आपको नहीं लगता तो इस कंपनी से दूर रहें, बल्कि किसी अच्छे स्टॉक में जाकर Invest करें जहां पे आपको सेफ्टी के साथ साथ अच्छा खासा रिटर्न भी देखने को मिले। जो लोग इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखे हुए हैं वो चाहे तो अपनी प्लानिंग के अकॉर्डिंग आगे भी होल्ड करके रख सकते हैं। जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए इंटर हो चुके हैं उन्हें क्या करना चाहिए, तो वो अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू कर सकते हैं। सेवेंटी टू रुपीज़ पे अपना स्टॉप लॉस लगाना है। अगर यह कंपनी यहाँ से बाउंस बैक करने की कोशिश करता है तो फिर आपको हंड्रेड रुपीज़ का पहला टारगेट देखने को मिल जाएगा। कंपनी उसके ऊपर निकलता है तो फिर एक सौ दस रुपये से लेकर एक सौ बारह से पंद्रह रुपये तक का टारगेट आपको देखने को मिलेगा इस कंपनी में। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.